देखिए अभी दो तीन दिन हम लोगों ने क्या है उत्तराखंड के बारे में हमने पढ़े थे।
Yes sir.
अभी क्या है, अब सामान्य जो जीके वाला है उसको भी हम लोग देखेंगे, जिससे क्या होता है दोनों क्या साथ साथ लेके चले, तो जिससे क्या होगा हमारा जो कोर्स वगैरह होगा वो जल्दी क्लियर हो जाएगा और थोड़ा सा क्लास में डाइवर्सिटी रहेगा तो पढ़ने में भी क्या मन बना रहेगा। कोई क्वेश्चन है आप लोगों का तो आप लोग क्या है उसको पूछ सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा। देखिए आज हम पॉलिटी के जो क्वेश्चन है उसको हम शुरू करेंगे। पॉलिटी यानी जो राज व्यवस्था और संविधान जिसका टॉपिक है, तो उसमें हम लोग शुरू करेंगे कि राज व्यवस्था और जो संविधान है उसमें क्या क्या पूछ सकते हैं और उनका टॉपिक क्या है। देखिए आपको बताया था कि इसमें जो मेन जो टॉपिक है वो हमारे संविधान है और का निर्माण हुआ है और उनमें कितने फंडामेंटल राइट्स है और फंडामेंटल ड्यूटीज वगैरह जो है, और हमारे यहाँ पे जो संघीय व्यवस्था है जिसको आप कह सकते हैं पार्लियामेंट हो गया, राष्ट्रपति हो गया, इन सारे चीजों को क्या है क्वेश्चन के रूप में पूछे जाते हैं। तो उन सभी को क्या है हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो देखिए पहला जो टॉपिक है वो आता है हमारा संविधान सभा यानी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली। देखिए किसी को अगर इंग्लिश मीडियम है तो बोल दीजिएगा, पीडीएफ दोनों में हम आप लोगों को प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, अगर कोई इंग्लिश मीडियम नहीं है तो हम एक ही में प्रोवाइड करेंगे। अगर कोई इंग्लिश मीडियम है, जिनको इंग्लिश मीडियम वाले हैं वो बोलते उनको पीडीएफ इंग्लिश में ही हम प्रोवाइड करवा देंगे। तो इसमें मतलब टेंशन की कोई बात नहीं है, हम इंग्लिश में भी क्या है उसको प्रोवाइड कर देंगे। तो जो है आप अपने जो जो भी प्रॉब्लम है उसको बताइएगा। पहले तो देखिए पहले ये आता है कि संविधान है क्या। देखिए संविधान क्या होता है, एक ऐसा दस्तावेज होता है। दस्तावेज मतलब एक ऐसा बुक कहे, चाहे दस्तावेज कहे, चाहे प्रोडक्ट कहे, जिसमें बहुत सारे क्या होता है कानून का संग्रह होता है, यानी कलेक्टेड ऑफ लॉज। यानी ऐसा जो बुक है जिसमें बहुत सारे लॉ कानून कानून का क्या होता है कलेक्शन होता है, और उन कानूनों के आधार पर किसी भी देश के शासन व्यवस्था को क्या है चला जाता है। तो उसी के आधार पर क्या है किसी देश में चला जाता है। अब देखिए संविधान का अगर शाब्दिक अर्थ अगर देखें, इनको अगर अगर आपसे पूछा जाए कि संविधान का शाब्दिक अर्थ क्या है, देखिए ये दो शब्द से बना हुआ है। एक है सम और दूसरा है विधान। ये दो शब्द से बना हुआ है। देखिए सम का मतलब होता है इक्वल, सम का मतलब क्या होता है इक्वल होता है या समान होता है, और विधान का मतलब होता है लॉ या कानून। तो संविधान में क्या था, सभी जो नागरिक होते हैं यहाँ पे नागरिक या जिसको सिटीजन कहते हैं, सभी नागरिक के लिए क्या होना चाहिए, इक्वल लॉ होना चाहिए। देखिए भारत में चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, सबके लिए एक जैसा नियम है। अगर कोई मर्डर करता है, चाहे वो अमीर मर्डर करे चाहे गरीब मर्डर करे, उनके लिए एक ही धारा होता है, एक ही सेक्शन होता है। वो अलग बात है कि जो प्रभावशालीता होता है, करप्शन होता है, उसके कारण पर उनमें वो चीज नहीं हो पाता है सही से। लेकिन क्या है, हमारे संविधान में जो लिखी गई है वो क्या है, पूरी तरह से सबके लिए समान बात की गई है। तो संविधान किसे कहते हैं कि इक्वल लॉ, ठीक है। अब इसमें शब्द जोड़ा गया सभा, तो इस संविधान को बनाने के लिए जिस संगठन या ऑर्गेनाइजेशन का गठन किया गया है उसे संविधान सभा कहा जाता है। समझ लीजिएगा, जिस ऑर्गेनाइजेशन या जिस संगठन का गठन किया है हमारे देश के संविधान के निर्माण में, तो उसे क्या कहा जाता है, संविधान कहा जाता है। इसको पहले समझ लीजिएगा। दूसरी बात एक समझ लीजिएगा, देखिए संविधान दो प्रकार के होते हैं, इसको भी थोड़ा समझ लीजिएगा। संविधान कितने टाइप के होते हैं, टू टाइप के होते हैं। एक होता है लिखित संविधान जिसको रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है, और एक होता है अलिखित संविधान, इसको भी ध्यान रखिएगा। एक क्या होता है, रिटर्न होता है, और एक अनरिटन होता है। एक लिखित होता है, एक अनलिखित होता है। ठीक है, हमारे देश का जो संविधान है वो क्या है, लिखित है, रिटर्न है। और बताए अनरिटन किसका है, ये जो ब्रिटेन का संविधान है ये कैसा है, अनरिटन यानी अलिखित है। अब बोले कि ये अलिखित या अनरिटन का मतलब क्या होता है। अभी आप जब संविधान पढ़ेंगे ना तो उसमें देखिए बहुत सारे आर्टिकल होते हैं जिसको अनुच्छेद कहा जाता है। और जो अनुच्छेद होता है ना, देखिए कोई भी चीज क्या होता है, समय के साथ हर चीज बदल जाता है। आज जो आप हम सोचते हैं या हमारे कल्चर में जो चीज है वो क्या होता है, आने वाले पाँच दस साल बाद क्या होता है, बहुत सारे चेंज हो सकते हैं। तो क्या होता है कि जो रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन होता है वहाँ पे अगर कोई चेंज होना है तो चेंज क्या होगा, जो मूल संविधान में जो लिखा गया था वो बदला नहीं जाता है, बल्कि उसके जगह पे सब सेक्शन या सब आर्टिकल उसमें ऐड किया जाता है। जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि हमारे यहाँ पे पहले छह से लेके चौदह साल के बच्चे जो थे उनके लिए क्या था, उनके लिए शिक्षा क्या है, अनिवार्य नहीं था, यानी उसके लिए क्या नहीं था, शिक्षा कंपलसरी नहीं था। उसके लिए क्या नहीं था, शिक्षा कंपलसरी नहीं था। लेकिन बाद में हमारे यहाँ पे आर्टिकल 21 ए जोड़ा गया है, और 21 ए जोड़ने के बाद क्या है कि यहाँ पे बताया गया कि जो जो छह से लेके जो चौदह साल के जो बच्चे होते हैं उनके लिए क्या है, फ्री एजुकेशन की बात की गई है। तो पहले नहीं था, इसलिए देखिए आर्टिकल ट्वेंटी वन तो पहले से मौजूद था, और और ट्वेंटी वन पहले से मौजूद था, उसमें एक सब सेक्शन या सब आर्टिकल जोड़ दिया गया जिसको ट्वेंटी वन ए कहा जाता है। लेकिन अगर यही चीज अगर हमें कोई अमेंडमेंट करना है, संशोधन करना है ब्रिटेन के संविधान में, तो ब्रिटेन के जो संविधान है उसमें संशोधन करने के लिए क्या होगा, पहले ट्वेंटी वन को पहले पहले हटा दिया जाएगा और उसके जगह पे नई चीज लिखा जाएगा। तो जो ऐसे चीज होता है उसको क्या कहते हैं, अनरिटन कहा जाता है, अलिखित कहा जाता है। और रिटन का मतलब होता है कि जो पहले से लिखा है उसको हटाया नहीं जाएगा, बल्कि उसके जगह पर और भी और सेक्शन जोड़ा जाता है। इसलिए भारतीय संविधान कैसे है, रिटर्न है। और एक बात ध्यान रखिएगा, दुनिया का जो पहला जो संविधान बनाया गया था, सबसे पहले जो संविधान बनाया गया था वो बनाया गया था अमेरिका में बनाया गया था, यूएसए में। और हमारे यहाँ पे क्या है, रिटर्न संविधान है। और दूसरी बात है कि दुनिया का जो सबसे बड़ा संविधान है वो भारत का संविधान है। यानी भारत का जो संविधान है वो दुनिया का बिगेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन है। और सबसे छोटा संविधान किसका है, यूएसए यानी अमेरिका का संविधान क्या है, सबसे छोटा है। और भारत का संविधान क्या है, सबसे बड़ा है, लिखित रूप से बहुत बड़ा संविधान है। अब ये तो देखते हैं कि ये सब संविधान सभा जब बने हैं तो संविधान बनाने की बात के बारे में भी देखते हैं कि किसने कहा था कि संविधान हमारे देश में होना चाहिए, क्योंकि क्योंकि यहाँ पे पहले क्या है, अंग्रेजों का शासन था। और अंग्रेजों का शासन अंग्रेजों का शासन होने के कारण क्या हुआ, यहाँ पे जो भी कानून व्यवस्था था वो क्या है, ब्रिटेन से बन के आता था। यानी भारत के यहाँ पे कोई क्या था, कानून फॉर्मेट नहीं होता था। तो इसलिए क्या है, भारत के लोग जब नेशनल मूवमेंट हुआ था तो उसमें बहुत सारे लोग ने सोचा कि हम अपने देश के बारे में एक कानून अपने लोगों द्वारा बनाना चाहिए, जिससे क्या होता है कि अपने लोगों का शासन उसमें हो सके। इसके लिए क्या है, सबसे पहले एम एन रॉय ने सबसे पहले बताया कि भारत का एक क्या है, संविधान होना चाहिए जो भारतीय द्वारा निर्मित हो। किसके द्वारा निर्मित हो, भारतीय द्वारा। जैसे क्या था, जैसे मान लेते हैं हमारे कोई परिवार है और परिवार के लोग उस परिवार का नियम ना बना के कोई दूसरे परिवार के लोग अगर नियम बनाए कि कौन क्या काम करेगा, कौन कब उठेगा, क्या खाएगा, तो ये क्या होगा, गुलामी जैसा हो गया। तो भारत के लोगों क्या है, भारत के के लोग द्वारा अगर संविधान बनाएँगे तो क्या होगा, उसमें बहुत सारा अच्छा ही होगी। अगर घर के लोग, अगर परिवार के लोग अगर कानून बनाएँगे परिवार के बारे में तो वो ज्यादा बेटर होगा। तो इसलिए सबसे पहले एम एन रॉय, जिसको मानवेंद्र नाथ रॉय कहा जाता है, उन्होंने सबसे पहले क्या है, संविधान बनाने की बात की थी। ठीक है। उसके बाद क्या है, 1935 में कांग्रेस पार्टी ने इसकी आधिकारिक मांग की, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थे उस समय उसने की। उसके बाद 1940 में जो अगस्त प्रस्ताव लाया गया था, जो अगस्त मोशन लाया गया था, उसमें भी क्या संविधान बनाने की बात अंग्रेजों ने पहली बार स्वीकार किया। अंग्रेजों मतलब ये ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या है, पहली बार इसको स्वीकार किया, नहीं एक्सेप्ट किया, हाँ भारत में भी एक संविधान होनी चाहिए जो फिर क्या 1946 में कैबिनेट मिशन के माध्यम से क्या है, एक समय संविधान सभा की गठन करने की बात की गई है। तो संविधान सभा गठन करने की बात किसमें की गई थी? कैबिनेट मिशन में की गई थी। और कैबिनेट मिशन कब आए? 1946 में आए। और इन्होंने भारत में क्या एक कॉन्स्टिट्यूशन जो असेंबली है वो बनाने की बात की गई थी। और बताया कि इनमें जो लोग होंगे वो भारतीय होंगे। देखिए, जब ये 1946 में भारत में आता तो भारत में देखिए दो तरह के क्या था, शासन व्यवस्था था। एक था देशी रियासत हुआ करता था, एक देशी रियासत हुआ करता था, और एक क्या था आपका ब्रिटिश रूल जहां जहां था। अब उत्तराखंड को देखिएगा, उत्तराखंड में क्या कुमाऊं वाला जो क्षेत्र है, ब्रिटिश राज, वो क्या था, ब्रिटिश राज के अंतर्गत था। और जो टिहरी था वो क्या था, देशी रियासत था। टिहरी में क्या राजा थे, और ब्रिटिश जो कुमाऊं वगैरह था, पौड़ी वगैरह था, इसमें क्या था, ब्रिटिश शासन व्यवस्था था। तो इसको ध्यान रखिए। तो ये दो प्रकार के क्या शासन व्यवस्था था। उन्होंने बताया था कि जहाँ पे ब्रिटिश राज है यहाँ पे क्या होगा, जो भी प्रतिनिधि चुने जाएंगे, नहीं रिप्रेजेंटेटिव जो भी क्या होगा चुने जाएंगे, उनका क्या होना चाहिए, इलेक्शन होना चाहिए, इलेक्शन के माध्यम से चुने जाएंगे। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे कैसे चुने गए, चुनाव के माध्यम से चुने गए ब्रिटिश राज्य में। और जहाँ देशी राज्य था यहाँ पे अपॉइंटमेंट होते थे, यानी मनोनीत की जाती थी सदस्य, जो राजा वगैरह जो थे, नवाब या राजा जो थे, वो क्या था, सदस्यों को मनोनीत किया था। ध्यान दीजिएगा, इलेक्शन के माध्यम से सबसे ज्यादा चुने गए सदस्य था क्या है, उसमें जो उत्तर प्रदेश था, उत्तर प्रदेश से सबसे ज्यादा इलेक्शन के माध्यम से सदस्य चुने गए थे। <clears throat> ध्यान दीजिएगा। और मनोनीत जो सदस्य हुआ था, इनमें सबसे ज्यादा जो सदस्य चुने गए थे वो था हैदराबाद। जो हैदराबाद आज तेलंगाना में जो आप लोग देखते हैं, ये यहाँ पे पहले क्या निजाम का शासन हुआ करता था, यानी देशी रियासत हुआ करता था यहाँ पे। तो देशी रियासत क्या था यहाँ पे हैदराबाद, यहाँ से सबसे अधिक मनोनीत सदस्य चुने गए थे। और आपके क्या था, जो उत्तर प्रदेश है वहां पे क्या है सबसे ज्यादा सदस्य चुने गए थे, जिसको उत्तर पश्चिम प्रांत कहा जाता था पहले, तो इसको ध्यान रखिएगा। अब देखिए संविधान सभा जो बनाया गया था उसका मेन उद्देश्य क्या था कि एक संविधान बनाने की बात है। तो देखिए इसमें क्या था, इसमें इलेक्शन था और इसमें क्या मनोनीत सदस्य थे। अब देखिए इनमें जो देखिए पहले क्या था, जब इनमें इलेक्शन और मनोनीत हुआ था उसमें पाकिस्तान और बांग्लादेश भी क्या भारत में शामिल था। तो पाकिस्तान और बांग्लादेश को टोटल अगर मिला के देखा जाए तो उसमें 389 मेंबर क्या है चुन के आए थे। कितने, 389। तो कितने चु-, चुन के आए थे, 389 मेंबर चुन के आए थे। लेकिन जब पाकिस्तान और बांग्ला पाकिस्तान अलग हो गया था तो उसमें जो सदस्य बचे थे उनकी सदस्य की संख्या कितनी थी, 299, यानी 299। देखिए पहले ये सदस्य कब था, जब संयुक्त भारत था, संयुक्त भारत में इतने सदस्य चुन के आए थे, संयुक्त भारत।
और ये क्या था, जब भारत इंडिपेंडेंट हो गया था, आजाद भारत कह सकते हैं, आजाद भारत में इतने सदस्य थे। ये आजाद भारत की बात है, तो इतने सदस्य थे, तो इतने सदस्य ये चुन के आए थे। अब देखिएगा, संविधान सभा जब पहली बार जब बनाया गया था तो उसका जो बैठक हुआ था 9 दिसंबर 1946 को, यानी 9 दिसंबर 1946 को क्या है, दिल्ली में जो इस समय संविधान सभा कक्ष कहा जाता है, तो वहां पे क्या है, पहला बैठक हुआ था। और पहले बैठक में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को क्या है, अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। कौन सा अध्यक्ष? अस्थायी अध्यक्ष, अरे टेम्परेरी क्या है, उनको प्रेसिडेंट बनाया गया था, अध्यक्ष बनाया गया था। लेकिन बाद में क्या है, जो दूसरा बैठक हुआ था 11 दिसंबर को, उसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को क्या बनाया गया था, स्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। इसको ध्यान रखिएगा, स्थायी अध्यक्ष कौन थे और अस्थायी अध्यक्ष कौन थे। दूसरी बात क्या है, जो बी एन राव थे इनको क्या है, संविधान के सलाहकार बनाया गया था, यानी एडवाइजर बनाया गया था संविधान के सलाह, क्योंकि ये बहुत बुजुर्ग थे और उनको संविधान के बारे में बहुत नॉलेज था। और हरेंद्र कुमार मुखर्जी को क्या है, उपाध्यक्ष बनाया गया था। क्या बनाया गया था, उपाध्यक्ष बनाया गया था। इसको भी ध्यान रखिए, ये सारे चीज क्या है तो पूछे जाते हैं, तो उसको ध्यान रखिएगा। और जो मेन संविधान सभा में चुने गए थे, जितने दो सौ निन्यानबे सदस्य में से 15 सदस्य महिलाएं थी। महिलाओं की संख्या कितनी थी, पंद्रह। ये मत मानिए कि महिलाएं नहीं थी, महिलाएं भी चुन के गई थी। 15 सदस्य क्या थी, महिलाएं थी। तो कितने सदस्य महिला थी, 15 सदस्य क्या है, महिला थी, और बाकी अन्य जो सदस्य थे वो सब क्या है, पुरुष थे। आगे भारतीय संविधान सभा, देखिए आपको पहले बताया था कि पहला बैठक कब हुआ था, पहला बैठक 9 दिसंबर को हुआ था। और दूसरा बैठक कब हुआ था, 11 दिसंबर को हुआ था, 1946 को हुआ था। इसका सेकंड सेशन कह सकते हैं या बैठक कह सकते हैं, इसको ध्यान दीजिएगा। उसके बाद क्या था, 13 दिसंबर 1946 को सबसे पहले उद्देश्य प्रस्ताव को लाया गया था, पेश किया गया था। किसके द्वारा, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा पेश किया गया था। उद्देश्य प्रस्ताव का मतलब होता है हमारे संविधान का जो प्रस्तावना इसे कहते हैं, या आप लोग इसको कहते हैं प्रियम्बल। इसको क्या कहते हैं, प्रियम्बल। देखिए आजकल सभी किताबों के पीछे क्या है, लिखा रहता है प्रियम्बल। प्रियम्बल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे कहते हैं संविधान के क्या है, जिस्ट कहा जाता है, सार कहा जाता है या आत्मा कहा जाता है। संविधान का आत्मा किसे कहा जाता है, प्रियम्बल में कहा जाता है। और इसको कब लाया गया था संविधान सभा में, 13 दिसंबर 1946 को, को लाया गया था। और किसके द्वारा लाया गया था, ये जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लाया गया था। और यही हमारे संविधान का क्या बना, प्रियम्बल बना, प्रस्तावना बना या उद्देशिका जो भी कह सकते हैं वो बना।
और इसे क्या है, संविधान का आत्मा भी कहा जाता है, यानी सोल ऑफ the constitution कहा जाता है, सोल ऑफ the constitution कहा जाता है। उसके बाद संघ का जो राष्ट्रीय ध्वज है, यानी जो हमारे नेशनल फ्लैग है जिसको तिरंगा कहा जाता है, वो 22 जुलाई 1947 को क्या है, एडॉप्ट किया गया था संविधान सभा के माध्यम से। संविधान बनने में टू ईयर इलेवन मंथ और एटीन डे का क्या है लगा समय इसमें लगा, इसको ध्यान रखिएगा। 24 जनवरी 1940 को दो चीज को अडॉप्ट किया गया था, एक हमारे जो नेशनल सॉन्ग है और एक क्या है, एक राष्ट्रगान कहते हैं और एक क्या था, राष्ट्रगीत कहते हैं। तो राष्ट्रगान आप लोग जानते हैं जो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लिखे हैं, जिसको जनगण मन जो है उसको राष्ट्रगान कहा जाता है। और जो राष्ट्रगीत है जो वंदे मातरम, जो बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखा गया है। दो अलग अलग चीज ध्यान रखिएगा, एक है राष्ट्रगान और एक होता है राष्ट्रगीत। जो राष्ट्रगान होता है वो फोर्टी, फिफ्टी टू मिनट में, सेकंड में गाना, गाना होता है, फिफ्टी टू सेकंड में इनको गाया जाता है। और जो राष्ट्रगीत होता है जिसको वंदे मातरम कहा जाता है, उनको बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखा गया है और उनको 105 सेकंड में गाया जाता है, 105 सेकंड में उनको गाया जाता है। ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यही सब क्वेश्चन क्या है पूछे जाते हैं। अब देखिए जो हमारा संविधान है जो बना था, मूल संविधान जिसको ओरिजिनल संविधान कहते हैं, उसमें 22 पार्ट है, 395 आर्टिकल है और 88 क्या है शेड्यूल या अनुसूचित था उस समय रहे, रहे होंगे। लेकिन अभी भी इसमें बहुत सारे बदलाव हुआ है, वो आपको बता दूंगा। देखिए अभी जो बदलाव हुआ ना वो उसमें क्या है, भाग कितने हो गया, भाग 25 हो गया, और ये आर्टिकल कितने हो गए, आर्टिकल 475 से भी ज्यादा हो गए हैं, और जो अनुसूची है ये हो गया 12 हो गया। ये नए संविधान में है, मूल संविधान में इतना था, अब नए संविधान में इतना बन गया। इसको ध्यान रखिएगा, हर पॉइंट को आप लोग ध्यान दीजिएगा। और देखिए हमारा जो संविधान है वो क्या है, 26 नवंबर 1949 को बन के तैयार हो गया। कब बन के तैयार हो गया? 26 नवंबर 1949 को क्या बन के तैयार हो गया था, इसलिए नाइन ट्वेंटी सिक्स नवंबर को क्या माना जाता है, संविधान दिवस मनाया जाता है। संविधान दिवस कब मनाया जाता है? संविधान दिवस 26 नवंबर को मनाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इस क्वेश्चन पूछे गए उत्तराखंड आयोग द्वारा क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसको ध्यान दीजिएगा। लेकिन क्या है, हमारा जो संविधान है वो 26 जनवरी 1950 को क्या है, पूर्णतः लागू किया गया। कैसे लागू किया? कंप्लीटली इंप्लीमेंट किया गया, पूर्णतः क्या लागू किया गया।
और जिस दिन ये लागू किया गया तो भारत क्या बना? भारत बन गया गणतंत्र, यानी रिपब्लिक बन गया। इससे पहले भारत रिपब्लिक नहीं था। ध्यान दीजिएगा, रिपब्लिक और डेमोक्रेसी में अंतर होता है, अभी बताऊँगा। तो अगर आपसे पूछ रहा कि भारत रिपब्लिक कब हुआ, तो भारत रिपब्लिक 26 जनवरी 1950 को हुआ है। देखिए 26 जनवरी के दिन पे क्या होता है, राष्ट्रपति राष्ट्रपति भवन में झंडा फहराते हैं। इसको ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। 26 जनवरी को क्या होता है, राष्ट्रपति राष्ट्रपति भवन में झंडा फहराते हैं। और 15 अगस्त में क्या होता है, प्रधानमंत्री लाल किले में झंडे फहराते हैं। और एक बात देखना, इंडिया गेट में झंडा नहीं फहराया जाता है, ये बहुत बार लोग गलत करके आते हैं। इंडिया गेट में क्या नहीं होता है, झंडे फहराए नहीं जाते हैं, बल्कि इंडिया गेट में क्या होता है, इंडिया गेट में जिसको नाम आजकल कर्तव्य पथ रखा गया है, उसमें क्या होता है, जो हमारे देश के जो रक्षा अनुसंधान या भारत के जो कल्चर है उसको क्या है, प्रदर्शित किया जाता है। आप लोग देखे होंगे 26 जनवरी में क्या होता है, सब कुछ दिखाया जाता है, रक्षा संबंधी जो भी चीज होता है, और जो भी झांकियाँ वगैरह होते हैं उनको क्या होता है, इसी में दिखाया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आप लोगों ने सुना होगा, देखे भी होंगे। इसलिए क्या है, 26 जनवरी क्या है, हमारे देश क्या बना, डेमोक्रेट बना, यानी डेमोक्रेट और रिपब्लिक बना। अब देखिए रिपब्लिक और जो डेमोक्रेट है उसमें थोड़ा सा अंतर देख लीजिएगा। एक होता है हमारा गणतंत्र जिसको रिपब्लिक कहते हैं, गणतंत्र दिवस आप लोग सुने होंगे, और एक होगा लोकतंत्र। देखिए दो शब्द याद रखिएगा, हेड ऑफ द नेशन और हेड ऑफ द गवर्नमेंट, यानी सरकार के मुखिया और देश के मुखिया। देखिए हमारे देश में क्या होता है, जो सरकार के जो मुखिया होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं, और देश के मुखिया कौन होते हैं, हमारे राष्ट्रपति जी होते हैं। जो भी राष्ट्रपति होते हैं वो देश के प्रथम नागरिक होते हैं, आप लोग को मालूम होना चाहिए। हमारे देश का प्रथम नागरिक कौन है, राष्ट्रपति। लेकिन प्रधानमंत्री देश का प्रथम नागरिक नहीं है, वो सरकार के प्रथम व्यक्ति है। तो जहाँ पे क्या होता है, सरकार के जो मुखिया होते हैं, अगर उनको जनता द्वारा चुना जाए, वो उनको अगर जनता द्वारा चुना जाए, यानी किसके द्वारा चुना जाए, जनता द्वारा अगर चुना जाए, तो उसको क्या कहेंगे, लोकतंत्र कहेंगे। और जहाँ पे देश के जो मुखिया होते हैं उनको भी अगर जनता द्वारा चुना जाए तो उनको क्या क्या कहते हैं, गणतंत्र कहते हैं। इसलिए देखिएगा ब्रिटेन में क्या है, लोकतंत्र है, जापान में क्या है, लोकतंत्र, लेकिन वहाँ पे गणतंत्र रिपब्लिक नहीं है, क्योंकि वहाँ के जो राष्ट्र अध्यक्ष है वो राजा होते हैं। जहाँ पे राष्ट्र अध्यक्ष का जो इलेक्शन होता है उनको हम रिपब्लिक कहते हैं। और दुनिया का पहला जो रिपब्लिक कंट्री है वो है यूएसए। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया है। और दुनिया का पहला रिपब्लिक जो है वो है इंग्लैंड।
इंग्लैंड सबसे दुनिया का पहला क्या है, लोकतंत्र है। और गणतंत्र दुनिया का पहला कौन सा है, <clears throat> USA है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो रिपब्लिक और डेमोक्रेसी में आप लोगों को अंतर आ गया होगा कि रिपब्लिक में क्या होता है, हेड ऑफ द नेशन होता है, यानी राष्ट्र के प्रमुख होते हैं जो जनता द्वारा चुने जाते हैं। देखिए हमारे देश के राष्ट्रपति का क्या होता है, अप्रत्यक्ष रूप से क्या होता है, हम संसद और विधायकों द्वारा उनका चुनाव होता है, वो राजा वगैरह नहीं है, वंशवाद नहीं है। हमारे यहाँ पे प्रधानमंत्री का भी चुनाव होता है। अभी देखिए 2024 में लोकसभा का चुनाव हुआ, उसके माध्यम से प्रधानमंत्री चुने गए थे। तो इसलिए क्या है, गणतंत्र और लोकतंत्र दोनों अलग अलग चीज है। अमेरिका दुनिया का पहला गणतंत्र है और इंग्लैंड क्या है, दुनिया का पहला क्या है, लोकतंत्र है। तो लोकतंत्र और गणतंत्र में आप लोगों का अंतर होगा। अब देखिए संविधान सभा जब बना तो उसमें बहुत सारे समिति बनते हैं, कमेटी बने थे जो अलग अलग उनको कार्य डिवाइड किया गया था। सबसे पहले आता है मसौदा या ड्राफ्टिंग कमेटी या प्रारूप समिति। ये सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी था और इसके अध्यक्ष थे अंबेडकर जी। इसलिए अंबेडकर जी कर जी को क्या कहते हैं, संविधान निर्माता कहा जाता है। क्या कहते हैं, संविधान निर्माता इन्हें कहा जाता है, यानी फादर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। आप लोगों ने देखा कि अंबेडकर जी की जहां भी उनकी मूर्ति बनाई गई है उनको संविधान के एक प्रति उनको साथ में रखा गया है। तो इनको क्या है, संविधान ड्राफ्टिंग का मतलब क्या होता है कि संविधान में क्या क्या चीजें लिखा जाए, क्या नहीं लिखा जाए, कौन से शब्द उसमें ऐड किया जाए, किस शब्द को हटाया जाए, इसका कार्य जो होता है ना उसको ड्राफ्टिंग कहते हैं। जैसे मान लेते हैं आप कोई निबंध लिख रहे हैं तो निबंध लिखने से पहले क्या होता है, आप एक ड्राफ्टिंग बनाते हैं और बनाने के बाद उसको क्या है, आर्टिकल के रूप में उसको बढ़िया से बाद में जो भी चेंज करना होता है वो करते हैं। तो संविधान डॉक्टर अंबेडकर जी ने क्या है, ये मसौदा या प्रारूप समिति या ड्राफ्टिंग कमेटी के क्या थे, अध्यक्ष थे। संघ संविधान यानी संघ मतलब यूनियन, जो हमारे देखिए देश में क्या है, एक संघ है और एक राज्य है। तो संघ से संबंधित जितने भी मैटर था उनके अध्यक्ष कौन थे, जवाहरलाल नेहरू। संघ शक्ति समिति में भी जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष थे। राज्य समिति में क्या है, जवाहरलाल नेहरू थे। और एक बात ध्यान रखिएगा, जो प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे आपका, वल्लभ भाई पटेल थे। और संचालन समिति राजेंद्र प्रसाद, परकीय समिति के अध्यक्ष भी क्या है, राजेंद्र प्रसाद थे, प्रसाद थे, क्योंकि ये अध्यक्ष थे। क्या थे, अध्यक्ष थे, तो इन्हीं के ऊपर ये है। उसके बाद मौलिक अधिकार के उप समिति में कौन थे, ये आचार्य कृपलानी थे। अल्पसंख्यक उप समिति में एस सी मुखर्जी इनमें अध्यक्ष थे। अब देखिए हमारा संविधान जो बना उसमें हमने बहुत सारे देशों से कुछ कुछ लिए हैं, यानी कुछ कुछ लेने का मतलब होता है कि जो जिस देश में जो अच्छाई है उन चीजों को हमने अडॉप्ट किया अलग अलग कॉन्स्टिट्यूशन से, अलग अलग देशों के कॉन्स्टिट्यूशन से उसको क्या किया हमने अडॉप्ट किया।
क्योंकि देखिए क्या होता है, जब भी कोई चीज आप करने जाते हैं तो मार्केट में आप कुछ भी खरीदने जाते हैं तो दस दुकान देखते हैं, उसके बाद सामान खरीदते हैं। सिंपल सी बात है। तो दस दुकान क्यों देखते हैं, एक दुकान से सामान क्यों नहीं देखते? लगता है कि जो आपको जो सबसे बेस्ट चीज लगता है वही चीज आपको क्या है परचेज करते हैं। तो जब हमारे देश के संविधान बन रहा था तो हमारे यहाँ पे संविधान के जो निर्माता थे उन्होंने सोचा कि जो दुनिया के अलग अलग देशों में जो अच्छी अच्छी चीजें हैं उनको हम क्या है अडॉप्ट कर लेते हैं, जिससे क्या था हमारा संविधान और भी बहुत बेहतरीन बन पाए। क्योंकि हर कोई व्यक्ति चाहता है कि वो बेहतरीन करे, लेकिन क्या होता है समय के साथ साथ क्या होता है बहुत कुछ बदल जाता है। देखिए सबसे पहले हमारे संविधान का जो मेन स्ट्रक्चर है वो क्या है, भारत सरकार अधिनियम 1935, इंडियन गवर्नमेंट एक्ट 1935 से लिया गया। हमारे संविधान का दो तिहाई भाग यानी टू थर्ड पार्ट क्या है, इससे लिया गया, भारत सरकार अधिनियम 1935 से लिया गया। इसमें क्या क्या व्यवस्था है, संघीय व्यवस्था है। संघीय मतलब हमारे यहाँ पे एक सेंटर होता है जिसको केंद्र कहते हैं, और एक क्या होता है, राज्य होता है। जैसे आपका उत्तराखंड हो गया और भारत हो गया, तो भारत क्या है हमारा यहाँ केंद्र है, और उत्तराखंड क्या हो गया हमारे यहाँ पे राज्य है। तो इनके क्या है अलग अलग प्रशासन है, अलग अलग व्यवस्था है। उत्तराखंड में अलग मुख्यमंत्री बनते हैं, भारत में प्रधानमंत्री बनते हैं। तो इनके बीच में कैसे जो लॉ है या जो भी रिसोर्स वगैरह है उनको कैसे डिवाइड किया जाए, उसके लिए क्या है संघीय योजना है। राज्यपाल का कार्य, देखिए राज्यपाल क्या होता है आप लोग जानते हैं, जिसको पूरा विस्तार से बताऊंगा कि सेंटर और जो स्टेट होता है उनके बीच में तालमेल बैठाने के लिए होता है। उसके लिए क्या होता है, राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है जिसको गवर्नर कहते हैं। न्यायपालिका, देखिए हमारे यहाँ पे क्या है, इंटीग्रेटेड जुडिशरी सिस्टम है। सुप्रीम कोर्ट, उसके बाद हाई कोर्ट, हाई कोर्ट के बाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट के बाद के सेशन कोर्ट, और सेशन कोर्ट के बाद क्या होता है, विलेज कोर्ट होता है। तो क्या होगा हमारे यहाँ पे क्या है, इंटीग्रेटेड है। सबसे पहले क्या है, सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट के बाद हाई कोर्ट है, हाई कोर्ट के बाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के बाद विलेज कोर्ट है। तो देखिए पूरा है, ये एक दूसरे पर क्या था इंटर डिपेंड होता है। इसलिए हमारे यहाँ पे क्या है, न्यायपालिका क्या है, इंटीग्रेटेड है, जिसको एकीकृत न्याय व्यवस्था कहा जाता है। फिर लोक सेवा आयोग है जो पूरे भारत में जो अखिल भारतीय सेवाएं होते हैं उनके जो कर्मचारी होते हैं उनको चयन कौन करते हैं, लोक सेवा आयोग करते हैं। ठीक है। उसके बाद आपातकालीन प्रावधान, जो हमारे देश में बहुत सारे आपातकालीन है, जैसे तीन प्रकार के आपातकाल है, एक है राष्ट्रपति शासन, एक है राज्य में राष्ट्रपति शासन, और तीसरा है वित्तीय आपातकाल, जिसको फाइनेंशियल इमरजेंसी कहा जाता है। तो ये तीनों प्रकार के होते हैं। उसके प्रशासनिक वितरण, हमारे यहाँ पे देखिए केंद्र और स्टेट में क्या होता है, अलग अलग प्रशासनिक वितरण होता है कि कुछ चीजें केंद्र को दिया गया है और कुछ चीजों क्या है स्टेट गवर्नमेंट को दिया गया है। तो ये अलग अलग चीजें हैं जो इसमें निर्भर करते हैं।
अगला देखिए ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया, ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया, ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है समवर्ती सूची लिया गया। समवर्ती सूची में देखिए आपको आगे बताऊँगा, देखिए हमारे जो शेड्यूल या अनुसूची सेवन में क्या है, तीन प्रकार के सूचियां हैं, एक संघ सूची, एक रा, के राज्य सूची और एक समवर्ती सूची। समवर्ती सूची का मतलब होता है केंद्र और राज्य दोनों इसमें लॉ बना सकते हैं, इसको कहते हैं समवर्ती सूची। तो ये ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। व्यापार वाणिज्य के जो सहयोग होता है वो भी क्या है आपके ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। संसद के दोनों सदनों की जो संयुक्त बैठक होते हैं ये भी क्या है आपका ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। कहाँ से लिया गया? ऑस्ट्रेलिया से लिया गया, जो संयुक्त होता है। अब इस बार आप लोगों ने देखा होगा जो महिला आरक्षण जो विधेयक लाया गया था, तो इस संसद में क्या है संयुक्त अधिवेशन हुआ था, आप लोगों ने देखा है। महिलाओं को क्या है तैंतीस प्रतिशत आरक्षण देने के लिए क्या है जो विधेयक लाए गए थे, उस विधेयक में क्या है संयुक्त अधिवेशन हुआ था, जो हमारे संविधान के आर्टिकल एक सौ आठ में उसका उल्लेख किया गया है, यानी वन जीरो एट में उसका उल्लेख किया गया है। उसके बाद आता है कनाडा से। देखिए कनाडा से लिया गया कि एक मजबूत, देखिए हमारे यहाँ पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट होता है ना बहुत ज्यादा मजबूत होता है, उनके पास ज्यादा रेवेन्यू होते हैं, उनके पास ज्यादा क्या होता है रिसोर्स ज्यादा होते हैं, इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट क्या होता है मौजूद। देखिए जिस व्यक्ति के पास रिसोर्स ज्यादा होंगे या जिन व्यक्ति को ज्यादा रेवेन्यू कलेक्ट करने का अधिकार दिया जाएगा, वो व्यक्ति ऑटोमेटिकली क्या है पावरफुल बन जाएगा। अब देखिए आप लोग गवर्नमेंट जॉब क्यों प्राप्त करना चाहते हैं, इसमें बहुत सारी चीज है, जैसे रिसोर्स बहुत ज्यादा मिल जाएगा। तो रिसोर्स का मतलब क्या होता है, पैसा मिलना। देखिए रिसोर्स का मतलब क्या होता है, यहाँ पे पैसा से होता है, धन दौलत से होता है। तो रिसोर्स ज्यादा होगा तो पावरफुल बन जाएगा। तो ये रिसोर्स क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट को ज्यादा दिया जाता है, रेवेन्यू सैलरी भी ज्यादा है। आप देखिए प्राइवेट जो स्कूल वगैरह होते हैं उसमें क्या है या कॉलेज, उसमें बहुत कम सैलरीज मिलते हैं और सरकारी में क्या बहुत ज्यादा मिलते हैं। ये भी है, रिसोर्स भी है। तो इसलिए क्या हमारे यहाँ पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो ज्यादा शक्तिशाली है। वो किसी भी राज्य को भंग भी कर सकता है, किसी राज्य को बदल भी सकता है, नाम कुछ भी बदल सकता है। जैसे उत्तराखंड को उत्तर प्रदेश से अलग कर दिया, जम्मू कश्मीर को क्या लद्दाख और जम्मू कश्मीर में डिवाइड कर दिया। ये कौन कर सकता है? सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकती है, स्टेट गवर्नमेंट ये कर नहीं सकती। इसलिए स्टेट क्या है कमजोर है और सेंटर क्या है ज्यादा मजबूत है। दूसरा है केंद्र में जो अपशिष्ट शक्तियाँ है, देखिए अभी आपको पता है कि हमारे यहाँ पे तीन लिस्ट है, एक है संघ, एक है राज्य, एक है समवर्ती। अगर मान लेते कोई ऐसा सब्जेक्ट आ जाता है जो इन तीनों में नहीं आता है तो उस पर कानून कौन बना सकता है? सेंट्रल गवर्नमेंट कानून बना सकते हैं। इसलिए क्या है जो अपशिष्ट शक्ति होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को दिया गया है। तो ये भी कहा कहाँ से लिया गया? कनाडा से लिया गया। उसके बाद क्या होता है, राज्य की केंद्र द्वारा राज्य सरकार की नियुक्ति, हमारे यहाँ पे केंद्र द्वारा क्या है राज्य सरकार की क्या होता है नियुक्ति किया जाता है, जैसे अलग अलग राज्यों में होता है राज्यपाल के माध्यम से करते हैं वो। सर्वोच्च न्यायालय का सलाहकार क्षेत्र, देखिए सर्वोच्च न्यायालय के हमारे यहाँ पे देखिए जो राष्ट्रपति जी होते हैं वो हमारे सुप्रीम कोर्ट से कभी भी क्या होता है कानूनी सलाह ले सकते हैं।
इसलिए क्या है, ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा है आयरलैंड। आयरलैंड से क्या लिया गया है, जो हमारे यहाँ पे जो डीपीएसपी है, जिसको राज्य नीतियों के निदेशक सिद्धांत कहा जाता है, ये कहाँ से लिया गया है, ये आपके आयरलैंड से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है, आयरलैंड से लिया गया है, इसको ध्यान रखिएगा। दूसरा है राज्यसभा के सदस्य का नाम। देखिए जो हमारे यहाँ पे दो हाउस है, एक को हमने लोकसभा कहते हैं और एक को हम राज्यसभा कहते हैं। तो राज्यसभा में जो मेंबर होते हैं उनका नामांकन का जो प्रोसेस होता है वो हमने कहाँ से लिया है, आयरलैंड से लिया। राष्ट्रपति के चुनाव की पद्धति, जो राष्ट्रपति की जो, जो चुनाव की जो पद्धति होती है वो भी हमने कहाँ से लिया, आयरलैंड से लिया। इसको भी ध्यान रखिए। जापान से क्या लिया, कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया, यानी जो भी प्रक्रिया यानी प्रोसेस अपनाया जाएगा वो क्या होगा, अकॉर्डिंग टू लॉ होना चाहिए, अपने मनमानी कुछ नहीं होना चाहिए। रूस से हमने क्या लिया, फंडामेंटल ड्यूटीज लिया। चलिए फंडामेंटल ड्यूटी ने मौलिक कर, देखिए हमें मौलिक अधिकार दिया गया है तो हमारा हर नागरिक का कुछ कर्तव्य होता है कि हमारा देश के प्रति भी हम कुछ कर्तव्य को निभाए। जैसे जो सरकारी संपत्ति होता है उसकी सुरक्षा करना होता है, जो वन है, पशु है, उनकी रक्षा करना होता है। बहुत सारे ऐसी चीजें जो ग्यारह प्रकार के क्या मौलिक कर्तव्य उसको कहाँ से लिया गया, रशिया से लिया गया। उसके प्रस्तावना में जो शब्द आता है सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, यानी सोशल जस्टिस, इकोनॉमिक जस्टिस और पॉलिटिकल जस्टिस, जो शब्द लिया गया है वो कहाँ से लिया गया, रशिया से लिया गया। कहाँ से लिया गया, रशिया से इनको लिया गया। जहां पे भी आप लोगों को प्रॉब्लम होगा आप लोग पूछिएगा। यूके मतलब जो ब्रिटेन कह सकते हैं या यूनाइटेड किंगडम, वहां से क्या लिया। सबसे पहले संसदीय व्यवस्था हमने कहाँ से लिया, यूके से लिया है। देखिए क्यों लिया है पहले समझ लीजिए, क्योंकि हमारे यहाँ पे ब्रिटिश बहुत सालों से शासन कर रहे थे, तो उनका जो व्यवस्था है उनको एडेप्ट करना हमें आसानी होगा। जैसे क्या होता है, आप किसी क्षेत्र में काम कर रहे हैं, अगर आपको उसी क्षेत्र में काम देंगे तो वो चीज अब जल्दी सीख जाएंगे। मान लेते आप टीचिंग करते हैं और अचानक क्या होता है आपको बोल दे कि इंजीनियर बन जाइए, तो आप वैसा काम नहीं कर पाएंगे। काम तो कर पाएंगे लेकिन धीरे धीरे कर पाएंगे, सीखेंगे तभी कर पाएंगे। तो हमारे यहाँ पे लगभग 200 साल तक क्या है, अंग्रेजों ने शासन किया, तो उस व्यवस्था में हम लोग क्या ढल गए थे। इसलिए क्या हमारे जो संविधान निर्माता थे उन्होंने इसको क्या अपना लिया, क्योंकि वो भी क्या था इन्हीं से उन्हीं में शासन या उन्हीं में काम करना था उनको, और उन्होंने बहुत दिनों से वो चीज देख रखा था, इसलिए उनको अपने। उसके बाद कानून का शासन, अभी बताया कि सबके लिए कानून बराबर है। विधायी प्रक्रिया, हमारे यहाँ पे लोकसभा राज्यसभा होता है, उसमें जो विधायी प्रक्रिया होता है होता है एकल नागरिक यानी सिंगल सिटीजनशिप। देखिए हमारे देश में क्या है, सिटीजनशिप कैसा है, सिंगल। हमारे यहाँ पे एक भारत सरकार का सिटीजन ले लीजिए और पूरे भारत में आप कहीं पे भी रह सकते हैं, जमीन को खरीद कर मकान बना के व्यवसाय कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन अमेरिका में ऐसा नहीं है। अमेरिका में क्या होता है, दोहरी नागरिकता है। वहाँ पे क्या होता है, एक सेंट्रल गवर्नमेंट का नागरिकता लेना पड़ता है और एक क्या स्टेट गवर्नमेंट का लेना पड़ता है। तो डबल सिटीजनशिप कहाँ पे है, अमेरिका में। और ब्रिटेन में क्या सिटीजनशिप है, सिंगल सिटीजनशिप। और भारत में भी क्या है, सिंगल सिटीजनशिप है, इसको ध्यान रखिएगा। हमारे यहाँ भी जो मंत्रिमंडल होता है उसका व्यवस्था भी हमने अमेरिका और यूके से लिया है। रीट जारी करने की व्यवस्था भी वहाँ से लिया है। संसदीय विशेषाधिकार का जो है वो भी लिया है। हमारे यहाँ पे द्विसदनीय है, जैसे लोकसभा और राज्यसभा, ये कहाँ से लिया हमने, ये भी हमने ब्रिटेन से लिया है, इसको ध्यान रखिएगा। अमेरिका से क्या लिया, मौलिक अधिकार लिया, यानी फंडामेंटल राइट्स लिया। न्याय न्याय व्यवस्था, जैसे अभी आपको पता है कि हमारे यहाँ पे जो जुडिशरी सिस्टम है वो कहाँ से लिया, अमेरिका से। उसके बाद जुडिशरी रिव्यू, यानी न्यायिक व्यवस्था में जो जुडिशरी रिव्यू होता है, समीक्षा होता है, वो भी हमने अमेरिका से लिया। उसके बाद राष्ट्रपति पर महाभियोग, इम्पीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट, वो भी हमने अमेरिका से लिया। उपराष्ट्रपति का जो पद है वो भी हमने। और दूसरी बात है, एक नया शब्द आपने सुना होगा, पी आई एल, ये भी हमने अमेरिका से लिया है, जिसको कहते हैं पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, जिसको आप जनहित याचिका कहते हैं। क्या कहते हैं, जनहित याचिका कहते हैं। तो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन आजकल बहुत ज्यादा चर्चा में है, इसको ध्यान रखिएगा। ये भी हमने कहाँ से लिया है, ये भी हमने अमेरिका से लिया है, इसको भी ध्यान रखिएगा। जिसके माध्यम से कोई भी गरीब व्यक्ति, कोई भी असहाय व्यक्ति क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में क्या है, अपील कर सकता है। पहले ऐसे व्यवस्था नहीं था, इसको ध्यान रखिएगा। देखिए जैसे जैसे लोगों में जागरूकता आती है तो हमारे संविधान में भी क्या नए नए चीज जुड़ता है। देखिए एक उदाहरण आपको बता देता हूँ। पहले राइट टू प्राइवेसी हमारे संविधान में नहीं था। पहले ये नहीं माना जाता कि हर व्यक्ति अपने निजी जीवन को किसी भी प्रकार से जी सके, ये व्यक्ति को अधिकार नहीं दिया गया था। लेकिन 2017 में क्या बोला, राइट टू प्राइवेसी लोगों को दिया गया कि लोग अपने हिसाब से शादी करे ना करे, कुछ भी करे, किसके साथ रहे, कहाँ रहे, किस धर्मों को अपना है, क्या खाए पिए, वो खुद का अपना मर्जी है। तो वो भी राइट टू प्राइवेसी में दिया गया कि समय के साथ हर चीज बदलता रहता है। तो समय के साथ देखिए लोग जितना प्रबुद्ध होंगे, लोग जितना इंटेलिजेंट होगा, तो संविधान में उतने नए नए चीज आएँगे। अगर लोग अगर क्या होगा, कम पढ़े लिखे होंगे, जानकारी का अभाव होगा, तो संविधान में उतना क्या है, बेहतर बदलाव नहीं हो पाता है। सभी काम क्या आता है, लोगों पर निर्भर, देश के जनता या नागरिक पर निर्भर होता है कि वो कितना ज्यादा जागरूक है। जितना जागरूक होंगे तो हमारे जो ये पॉलिटिकल वर्ग होते हैं उनको मजबूर होता है, होना पड़ता है कि वो अच्छी सुविधा दे। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। जर्मनी से क्या लिया गया, इमरजेंसी। इमरजेंसी कहाँ से लिया गया, जर्मनी। तीन प्रकार के इमरजेंसी होता है, एक के राष्ट्रीय इमरजेंसी होता है, एक राज्य राष्ट्रपति शासन होता है, और एक होता है वित्तीय होता है, वित्तीय आपातकाल होता है। ये आर्टिकल तीन सौ बावन में है, और ये तीन सौ छप्पन में है, और ये तीन सौ साठ में है। ध्यान दीजिएगा। आप लोग जानते हैं राष्ट्रपति शासन उत्तराखंड में केवल एक बार लगा था, जब हरीश सिंह रावत सरकार को गिरा दिया गया था। छब्बीस मार्च कब लगाया था? दो हज़ार चौदह को लगाया गया था। ये क्वेश्चन उत्तराखंड में बहुत बार पूछा गया है, इसको ध्यान रखिएगा। तो उत्तराखंड में एक बार राष्ट्रपति शासन लगा है, हरीश सिंह रावत के समय पे इस स्थिति को लगा था। दक्षिण अफ्रीका से किया लिया गया राज्यसभा के सदस्य के चुनाव कैसे होते हैं और संविधान में जो अमेंडमेंट किया जाता है वो कैसे किया जाता है, ये हमने साउथ अमेरिका अफ्रीका से लिया है। और फ्रांस से क्या लिया है? फ्रांस से लिया है गणतंत्र लिया है। उसके बाद प्रियम्बल में जो प्रस्तावना है उसको लिया है। उसके बाद स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व जिसे कहते हैं, यानी फ्रीडम, इक्वलिटी और फर्टिलिटी जिसे कहते हैं, ये हमने कहाँ से लिया? फ्रांस से लिया। और देखिए फ्रांस दुनिया का पहला देश है सबसे जहाँ पे क्या है सबसे पहले नागरिक शब्द की उत्पत्ति हुआ है, सृजन। देखिए पहले राजा के समय पे क्या है, प्रजा होते थे, नागरिक नहीं होते थे कोई, ठीक है, नागरिकों का कोई अधिकार नहीं होता था। लेकिन फ्रांस में जब क्रांति हुआ था सेवनटीन एटी नाइन में, तभी वहाँ के लोगों को क्या है, उस आप लोगों से चर्चा हुआ था कि संविधान सभा के बारे में। अभी हम बात करते हैं कि संविधान सभा में जो हमारा संविधान बना उसका पहला चैप्टर ही क्या है, प्रियम्बल है। पहला चैप्टर क्या है? प्रियम्बल है, या प्रस्तावना या उद्देशिका जिसे हम कहते हैं। तो प्रियम्बल क्या होता है आपको पता था कि किसी भी दस्तावेज या जो भी बुक्स बनाया जाता है उसका पूरा जिस्ट या सार कह सकते हैं उस बुक का है। और हमारे संविधान का जो प्रियम्बल है इसे हमारे संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर कहा जाता है। बेसिक स्ट्रक्चर का मतलब होता है जैसे कोई घर वगैरह बनता है तो उसके जो नींव होता है वो क्या होता है, बेसिक स्ट्रक्चर होता है। अगर नींव किसी तरह से खराब हो जाए, किसी तरह से खराब हो जाए या गिर जाए, तो पूरा घर क्या होता है, ये मकान क्या होता है, पूरा खत्म हो जाता है। उसी प्रकार से अगर हमारे प्रियम्बल में जो बातें बताई गई है या उद्देशिका में जो बात बताई गई है, अगर उसका अगर उल्लंघन हो रहा है, वायलेशन हो रहा है, तो हमारे संविधान क्या होगा, नहीं रह पाएगा। फिर संविधान का भी क्या होगा, उल्लंघन होता रहेगा। देखिए हमारे संविधान में क्या होता है, कभी कभी पूछ लेता है कि संविधान का जो जो शब्द इस्तेमाल किया गया है उसका सही क्रम पूछ बताइए। तो ये सारी चीज कभी कभी क्या है पूछ लेता है, तो उसी हिसाब से क्या होता है आपको ध्यान देना है। तो देखिए पहला शब्द ये आ रहा है कि जो संविधान है उसका जो पहला शब्द है कि संविधान का जो मूल स्रोत है या ओरिजिन है वो क्या है? हम भारत के लोग, we of the people of INDIA. देखिए अभी एक साल पहले बहुत चर्चा चला था कि हम उसको भारत कहें या उसको इंडिया कहें। तो हम क्या है, भारत या अर्थात इंडिया अर्थात भारत लिखा हुआ वहाँ पे। तो हम क्या है, भारत का हमारा जो संविधान है वो किसको समर्पित है? भारत के लोगों को समर्पित है। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत के संविधान को जो शक्ति मिलती है या ताकत मिलती है या पावर मिलती है वो कहाँ से मिलती है? वो भारत के लोगों से मिलती है। अगर भारत के लोग ही नहीं रहेंगे तो संविधान का मतलब ही क्या? पहली बात है। दूसरी बात इसमें क्या लिखा है कि भारत कैसा है? प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य है। ये कभी कभी इसका ऑर्डर पूछ लेता है कि सबसे पहले साम्राज्यवाद है या समाजवाद है या सबसे पहले पंथ निरपेक्ष है या पहले लोकतंत्र, ये ऑर्डर पूछ लेता है। ये उत्तराखंड पीसीएस में जो 2021 में जो हुआ था उसमें ये सवाल पूछा गया था, इसको ध्यान रखिएगा। तो ये शब्द है, देखिए समाजवाद, देखिए हमारे यहाँ पे जो समाजवाद है ना उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं उदार समाजवाद कहा जाता है, नहीं लिबरल सोशलिज्म कहा जाता है। पंथ निरपेक्ष का मतलब होता है कि हमारे यहाँ पे बहुत सारे धर्म है, पंथ है, धर्म अलग अलग होता है और एक धर्म के अंदर बहुत सारे पंथ होता है जिसको इंग्लिश में सेक्ट कहते हैं। देखिए पहले इसको समझिएगा, हमारे यहाँ पर पंथ निरपेक्ष लिखना क्यों, देखिए यही शब्द ना यूरोप में चले जाएँगे तो वहाँ पे धर्म निरपेक्ष लिखा रहता है, लेकिन हमारे यहाँ पे पंथ निरपेक्ष क्यों है? क्योंकि हमारे यहाँ पे धर्म तो बहुत सारे हैं, उसके साथ साथ धर्म के अंदर भी बहुत सारे संप्रदाय है। जैसे आप लोग अगर जानते हैं, जैसे हिंदू धर्म को ले लेते हैं, जो सबसे बड़ा धर्म है भारत में, इसमें कोई शैव है, कोई वैष्णव है, कोई शाक्त है, कोई गणेश जी को पूजता है, कोई बिना निर्गुण को पूछता है, कोई सगुन को पूछता है, कोई पत्थर को पूछता है, कोई नदी को पूछता है, कोई पेड़ पौधे को पूछता है। तो इतने ज्यादा सेक्ट है, तो इसमें अंतर नहीं करना चाहिए, समझ लीजिएगा सेक्ट। लेकिन अमेरिका ओ यूरोप में क्या होता है, वहाँ का जो राष्ट्र लोकतंत्र है वहाँ पे धर्म या पोप या जो उसको अलग करने की बात की है, उस इसको धर्मनिरपेक्ष समझ लीजिएगा। उसके लोकतंत्रात्मक यानी अभी आपको पता है लोकतंत्र गणराज्य ये है। उसके बाद तीन प्रकार के न्याय, देखिए हमारे यहाँ संविधान में कितने प्रकार के न्याय की बात की गई, तीन प्रकार के न्याय की बात की गई है। कितनी प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई है? विचारों की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, विश्वास की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता और उपासना की स्वतंत्रता, यानी पाँच प्रकार के स्वतंत्रता और तीन प्रकार के न्याय। ये उत्तराखंड लोअर पीसीएस में पूछे गए सवाल है। देखिए आयोग के जितने सवाल है कम से कम उसको तो जहाँ से भी मिले उसको रट लीजिए, क्योंकि आयोग से ही आपका पेपर बनना है। तो उन पेपरों को क्या है कभी कभी रिपीटिंग हो जाता है या क्वेश्चनों का, तो उन क्वेश्चनों का अगर मिल जाए तो बढ़िया हो जाए। आयोग के क्वेश्चनों को आप लोग एकदम जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है जीएस के, उन सारे क्वेश्चन को कलेक्शन कर लीजिए और उनको क्या है पढ़िए, नहीं समझ में आता है उसको पूछिए, ध्यान दीजिएगा। तो पाँच प्रकार के क्या है फ्रीडम की बात की गई है। कौन कौन सा विचार, कोई भी व्यक्ति अपने विचार को रख सकता है, अभिव्यक्ति। इसलिए देखिए ऊपर वाले ने भी क्या है, जो हमारे माउथ एक दिया है, कान दो दिया है, कम बोलिए सुनिए ज्यादा। विचार भाई दूसरे को भी सुनना चाहिए, अपने विचार थोपेंगे तो कैसे होगा भाई, दूसरे को भी तो सुनिए, वो सही बोल रहा है गलत बोल रहा है तो उनको पहले सुन तो लीजिए। अभिव्यक्ति, विश्वास, किसी पर विश्वास करना, धर्म यानी जो रिलीजियंस है, और उपासना, कोई भी किसी भी विधि से क्या है पूजा कर सकता है, कोई तिलक लगाए, कोई टोपी लगाए, कोई ना लगाए, कुछ भी करे। हमारे यहाँ पे जो नास्तिक होते हैं वो भी क्या है, कोई ना कोई सेक्ट को मानते हैं, इसको ध्यान दीजिएगा। स्वतंत्रता, सोशल जस्टिस, इकोनॉमिक जस्टिस और पॉलिटिकल जस्टिस की बात की गई है। समता, कितने प्रकार की समता की बात की गई है? प्रतिष्ठा और अवसर की समानता। देखिए प्रतिष्ठा और अवसर की समानता नहीं होता तो जो भी व्यक्ति देखिएगा बीएड किया हुआ है और जिनका पीजी है, सभी क्या है आपके प्रवक्ता के फॉर्म भर सकते हैं। ऐसे कोई नहीं है, कोई भी उत्तराखंड का कोई व्यक्ति हो जिनका पास बीएड है और क्या है पीजी कर रखे हैं, वो क्या है प्रवक्ता के फॉर्म भर सकते हैं, गवर्नमेंट किसी को मना नहीं कर सकते। तो क्या है अवसर की समानता है, तभी तो है प्रतिष्ठा की समानता है। प्रतिष्ठा की कोई भी व्यक्ति कोई भी कोर्स कर सकता है, कुछ भी पोस्ट पर अपना अप्लाई कर सकता है कि ये आवश्यकता है। तो व्यक्ति की गरिमा की बात की गई, राष्ट्रीय एकता की बात की गई, तो ये सारी चीज। अब देखिए छब्बीस नवंबर कितनों को क्या है अडॉप्ट का, ये भी आपको बता दिया। देखिए इनमें से तीन शब्द, एक है समाजवाद, समाजवादी, एक है पंथ निरपेक्ष और एक है अखंडता। ये मूल संविधान में नहीं था। ये किसमें नहीं था? मूल संविधान में नहीं था। इसे क्या है, कब जोड़ा गया? इसे 1976 में जब 42 अमेंडमेंट किया गया था, 42 में क्या है संविधान संशोधन किया गया था, उस संशोधन के माध्यम से हमारे प्रियम्बल में क्या है इन तीन शब्दों को जोड़ा गया है। ये भी उत्तराखंड आयोग द्वारा पूछे गए सवाल है। तो कित किन शब्दों को जोड़ा गया है? समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, इन तीन शब्दों को कब जोड़ा गया? 1976 में 42 अमेंडमेंट के आधार पर क्या था, प्रियम्बल में इन तीनों शब्दों को जोड़े गए। ठीक है, इन तीनों शब्दों को क्या है जोड़े गए। देखिए पहले ये माना जाता था कि हमारा जो प्रियम्बल है इसमें कोई भी अमेंडमेंट नहीं किया जा सकता है, लेकिन बाद में एक बहुत बड़ा केस हुआ था जिसको केशवानंद भारती केस कहा जाता है। केशवानंद भारती और भारत सरकार बनाम केस था, उसमें सबसे पहले ये बात किया गया था 1972 थ्री में इनका जजमेंट आया था, यानी 1973 में आया था। तो उसमें बताया गया कि हमारे प्रियम्बल जो है यानी प्रस्तावना है उसमें भी हम अमेंडमेंट कर सकते हैं। तो अभी तक हमारे प्रियम्बल में एक ही बार अमेंडमेंट हुआ है। कब हुआ है? हमारे प्रियम्बल में एक ही बार 1976 को हुआ था, 42 अमेंडमेंट के माध्यम से इन तीन शब्दों को जोड़ा गया।
एक ही बार अमेंडमेंट हुआ है, उसके बाद अभी कभी हमारे प्रियम्बल में अमेंडमेंट हुआ ही नहीं है, इसको भी ध्यान रखिएगा। अब देखिएगा इसमें और क्या क्या चीज है। ठीक है, हमारे जो संविधान का जो मेन सोर्स है आपको अभी बताया कि हमारे यहाँ के लोग निर्भर करते हैं, लोग अगर नहीं होंगे तो संविधान बन के क्या होगा। तो यहाँ है संविधान के क्या है, प्रकृति कैसे है, समाजवाद है, संप्रभु है, लोकतांत्रिक है, धर्मनिरपेक्ष है, गणतांत्रिक है, और जो अभी आपको बताया मेन उद्देश्य क्या है, सोशल जस्टिस, इकोनॉमिक जस्टिस, ये सब है। संविधान के अंगीकार होकर छब्बीस जनवरी को अंगीकार किया गया था, एक्सेप्ट किया गया था, इसको ध्यान देंगे। अब देखिए संविधान में ये जो शब्द आया इसके थोड़ा सा अर्थ भी आप लोग जान लीजिएगा। पहला है हम भारत के लोग, तो हम भारत के लोग, इसका तात्पर्य क्या है कि हम भारत के क्या है, एक रिपब्लिक कंट्री है, और रिपब्लिक कंट्री में आप जानते हैं जो हेड ऑफ the nation होता है उनको जनता द्वारा चुनी जाती है। तो हमारे यहाँ पे क्या राजतंत्र ना है बल्कि कैसा है, प्रजातंत्र है, पहली बात। दूसरी बात होती है संप्रभु। संप्रभु का मतलब होता है सॉवरेनिटी। सॉवरेनिटी का मतलब क्या होता है पहले समझिएगा। देखिए कोई भी राज्य यानी स्टेट बनने के लिए, यानी राज्य बनने के लिए, देखिए उत्तराखंड राज्य है ना, ये इसको प्रांत कहते हैं, राज्य नहीं कहते, तो सिंपल भाषा में उसको राज्य कहते हैं। स्टेट का मतलब होता है एक नेशन होता है, नेशन। स्टेट का मतलब देखिए ये शब्द जो आया ना स्टेट वगैरह शब्द, ये यूरोप से आया। आप देखिए यूरोप में छोटे छोटे देश होता है, और हमारे यहाँ पे क्या बड़े देश, भारत क्या बड़ा देश है भाई, क्षेत्रफल के आधार पर विश्व का सातवें नंबर का देश है, तो बहुत बड़ा देश है ना। और यूरोप क्या छोटे छोटे देशों का है, तो वहाँ पे स्टेट का मतलब नेशन होता है। और हमारे यहाँ पे स्टेट क्या होता है, इंग्लिश में स्टेट को क्या कहते हैं, प्रोविंस कहा जाता है। तो प्रोविंस होता है, जैसे पीसीएस आप लोग सुने होते हैं, पीसीएस का मतलब क्या, प्रोविंशियल क्या होता है, प्रोविंशियल स्टेट जो सिविल सर्विस उसका नाम होता है, तो उसको ध्यान रखिएगा। तो स्टेट देखिए, स्टेट बनने के लिए या नेशन, स्टेट कहे या नेशन कहे, बनने के लिए चार चीजों की आवश्यकता होती है, तो उसमें संप्रभुता सबसे इंपॉर्टेंट है। तो ये एक होता है कि एक भूक्षेत्र होना चाहिए, भाई एक भूक्षेत्र नहीं होगा तो भाई देश कहाँ से बनेगा। दूसरा क्या होना चाहिए, इसमें पॉपुलेशन होना चाहिए, जनसंख्या होना चाहिए। जनसंख्या नहीं होगा तो फिर क्या होगा, इसमें शासन कैसे चलेगा। फिर इसमें क्या होगा, इस जनसंख्या को कंट्रोल करने के लिए क्या होनी चाहिए, एक गवर्नमेंट होनी चाहिए। पर जनसंख्या होगा तो उसमें मारपीट होगा ना भाई। कोई भी व्यक्ति जहाँ पे भी हम लोग रहते हैं, समाज में रहते हैं, तो समाज में सभी एक विचारधारा के बन ही नहीं सकते हैं। चाहे अब एक परिवार में लोग एक विचारधारा के नहीं होते तो पूरे समाज में हम एक विचारधारा के कैसे कल्पना कर सकते हैं। तो समाज में जब अलग अलग विचारधारा के लोग होंगे तो मारपीट, झगड़ा, लड़ाई झगड़ा, विवाद होने पक्का है। इसलिए देखिएगा जहाँ पे एक ही जैसे मान लेते हैं कुमाऊं और गढ़वाल में लगभग क्या होता है, लोग कुमाऊं और गढ़वाल के स्थानीय लोग होते हैं।
फिर भी वहाँ पे पुलिस चौकी बनाने की क्या आवश्यकता है भाई, जब एक ही लोग है, कुमाऊं के लोग एक भाषा बोल रहे, एक धर्मों का अपना रहे, एक गाँव में रह रहे सदियों से, फिर भी वहाँ पे झगड़ा क्यों हो रहा है? क्योंकि विचारों में क्या है, भिन्नता है। तो विचारों में जहाँ पे भिन्नता होगी वहाँ पे शासन करने की आवश्यकता होगी। और शासन सभी जनता नहीं कर सकते, शासन करने के लिए जनता द्वारा अपना रिप्रेजेंटेटिव क्या होता है, इलेक्ट करते हैं। तो सरकार क्या है, जनता का रिप्रेजेंटेटिव है। सरकार क्या होता है, कोई मुखिया नहीं है। आप भी समझ लिया कि हमारे देश के जो सरकारें हैं वो क्या है, सरकार हमारे क्या है, सेवक होते हैं, यानी जनता के क्या है, सेवक होते हैं। वो अलग बात है कि लोगों में जागरूकता की कमी है, तो जो भी नेता बन जाते हैं वो बहुत बड़े बन जाते हैं। अगर लोगों में जागरूकता जिस दिन आ जाएगा तो सरकार मतलब आप लोग यूरोप वगैरह में देखिए कि वहाँ पे राष्ट्रपति वगैरह जो होते हैं साइकिल से आते हैं, नॉर्मल बस से आते हैं। हमारे यहाँ पे क्या होता है, बहुत सारे जो ग्राम प्रधान में चुनाव जीत जाते तो वो बहुत बड़ा गाड़ी लेके घूमते रहते हैं। तो अलग मैटर है वो, क्योंकि यहाँ पे लोग अभी उतना शिक्षित नहीं हो पाया जितना एक डेवलप कंट्री में होना चाहिए। और तीसरा है संप्रभु, मतलब चौथा, संप्रभुता, जिसे सॉवरेनिटी कहा जाता है। देखिए सॉवरेनिटी का मतलब होता है हमारे देश की जो सरकार है वो दूसरे देशों के अधीन कार्य ना करे। देखिए हमारे यहाँ पे क्या, जब हम अंग्रेजों के गुलाम थे तो हम क्या नहीं थे, सॉवरेनिटी हमारे अंदर नहीं था, यानी हम संप्रभु नहीं थे। जब हमारे देश में अंग्रेज चले गए उसके बाद जो भी ना कानून हम लोग लोगों ने इस्तेमाल कर रहे हैं या जो भी लागू हो रहा है उसमें क्या था, हम संप्रभु के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी सॉवरेनिटी है, हम किसी दूसरे के अधीनस्थ नहीं है। आजादी के बाद हम क्या है, किसी गवर्नमेंट के आगे हम झुकते नहीं। हमारा जो भी नीति निर्माण बनाना है हमारे पार्लियामेंट बनाते हैं, संसद बनाते हैं। हम अमेरिका या ब्रिटेन के को नहीं देखते कि वो हमें क्या कर रहा है। हमें जो कानून बनाना है हम खुद बनाते हैं। तो हम देश के संभव, देखिए हर व्यक्ति को संप्रभु होना चाहिए, हर समाज को संप्रभु होना चाहिए, और हर क्या होता है परिवार में संप्रभु। देखिए जहाँ पे संप्रभु ज्यादा होगा वहाँ पे लोगों के माइंडसेट में डाइवर्सिटी होगा और वहाँ पे इनोवेशन बहुत ज्यादा होगा। जैसे यहाँ पे जब अंग्रेज था तो देखिए भारत का डेवलपमेंट नहीं हो रहा था। क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि वो हमारे देश के अकॉर्डिंग नहीं सोच रहे थे, तो वो क्या दूसरे के अपने देश के अकॉर्डिंग सोच रहे थे, तो INDIA का डेवलपमेंट नहीं है। अब आजादी के बाद देखिए INDIA का डेवलपमेंट जितना भी हुआ है बहुत ज्यादा हुआ। तो इसलिए संप्रभु का मतलब होता है किसी भी दूसरे बाहरी देशों के अधीनस्थ ना होना। और स्टेट में सबसे इंपॉर्टेंट जो पिलर है वो है आपका संप्रभुता या सोवरेनिटी। भू क्षेत्र तो है, पॉपुलेशन है, गवर्नमेंट है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? संप्रभु। यानी स्टेट बनने के लिए, नेशन बनने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? संप्रभु। आजादी से पहले हम क्या थे, ये तीन तो हमारे पास थे लेकिन संप्रभु नहीं थे। तो संप्रभु होना बहुत जरूरी है। मतलब जो व्यक्ति संप्रभु नहीं है तो उसको क्या है, गुलाम कहा जाता है, और दूसरे के द्वारा काम करते हैं।
अगला है समाजवादी। जैसे अभी आपको पता है कि समाजवाद का मतलब तो हमारे यहाँ पे जो समाजवाद का मतलब होता है कि जो गरीब लोग होते हैं या जिनके पास संसाधन की कमी होता है, उनको भी समाज के मुख्य धारा में लाना। जैसे सरकारी स्कूल क्या है, ये समाजवाद का प्रतीक है। तो सरकारी स्कूल में फीसें इतना कम होती है, सरकार क्या होता है टीचरों को बहुत ज्यादा वेतन भी सैलरी भी मिलते हैं, लेकिन क्या होता है उस हिसाब से क्या होता है सैलरी कलेक्ट नहीं हो, मतलब फीस कलेक्ट नहीं होता है। तो ये क्या है कि समाजवाद का है। उसको उसी दूसरे अ, परिप्रेक्ष्य में देखिए, जो प्राइवेट स्कूल या कॉलेज होते हैं उसमें फीस बहुत ज्यादा होते हैं और टीचरों के क्या होता है सैलरीज भी कम होते हैं। क्यों होता है? क्योंकि जो रेवेन्यू वो लोग कलेक्ट करते हैं उनमें से खुद भी बचाते हैं और टीचरों को भी देते हैं, लेकिन गवर्नमेंट में क्या होता है ज्यादा हो जाता है। इसलिए देखिए तो यहाँ पे जो समाजवाद है वो क्या उदार समाजवाद है, नहीं लिबरल समाजवाद की बात करते हैं, लोकतांत्रिक समाजवाद जिसको डेमोक्रेसिक डेमोक्रेटिक सोशलिज्म कहा जाता है, वो हमारे यहाँ। जैसे क्या होता है प्राइवेट कॉलेज जो काम करता है वो क्या है कैपिटलिस्ट की तरफ काम करता है, नहीं पूंजीवाद की तरफ काम करता है। और जो सरकारी स्कूल है वो क्या होता है समाजवाद की तरह काम करता है। जैसे रेलवे है, रेलवे कैसे काम करता है समाजवाद की तरफ, लेकिन वही क्या है आप प्राइवेट बस में बैठिएगा, प्राइवेट बस में क्या होगा वो आपका पूंजीवाद की तरह काम करेगा। तो ये क्या है समाजवाद है। धर्मनिरपेक्ष आप ये बताएँ कि भारत में क्या है लोगों के पास इतना ज्यादा सेक्ट है और इतना ज्यादा क्या है धर्म है कि लोगों को क्या है अलग अलग नहीं मानना चाहिए, सबको क्या है एक जैसे मानना चाहिए। तो यहाँ पर धर्मनिरपेक्ष का मतलब होता है क्या होता है कि किसी भी जो सेक्ट है, संप्रदाय है या धर्म है, उसमें क्या होता है संदेह नहीं करना होता है। तो इसको ध्यान रखिएगा। और आप लोग जानते हैं कि हमारे देश में क्या है सर्वधर्म समभाव की बात की गई है कि सभी धर्म क्या है एक जैसा है। देखिए दुनिया में जितने भी धर्म है सब में कुछ अच्छा ही है, सब में कुछ बुराइयाँ है, लेकिन लोग जितना जागरूक है जिस धर्म में वो समाज उतना वो जो धर्म है वो उतना ज्यादा क्या है थोड़ा सा आधुनिक बन गया है, जिसमें लोग अभी एजुकेशन नहीं है। देखिए, जब तक लोगों के अंदर से विद्रोह नहीं होगा, विरोध नहीं होगा ना, तो सुधार जो जो परंपरावादी होते हैं जिसको दक्षिणपंथी कहा जाता है ना, वो सुधार नहीं करना चाहता है। वो चाहता है कि क्योंकि सुधार करेंगे तो उनको घाटा है। मान लेते हैं जैसे एग्जाम्पल के रूप में कोई पुरोहित क्या है कोई का- कर्मकांड करवा रहा है, अगर कोई चीज नई चीज आएगा तो उनके रोजी रोटी में दिक्कत आ जाएगा ना, तो वो क्यों बदलना चाहेंगे। सिंपल बात देखिए सरकारी स्कूल है, अगर मान ले कल बोल दिया जाए कि सरकारी स्कूल बंद कर दिया जाए तो सरकारी जो टीचर है वो चाहेगा कि सरकारी स्कूल बंद हो जाए? नहीं चाहेंगे, क्योंकि उनसे उनको रोजी रोटी मिल रहा है। वो अलग बात है कि धर्म अलग चीज है, लेकिन रोजी रोटी मेन है। अभी देखिएगा हरियाणा में एक नया प्रोसेस चल रहा है, अगर वो भी अगर उत्तराखंड वगैरह में पहले इस बात के बारे में बात हुआ था लेकिन बाद में विड्रॉ कर लिया गया था कि जो भी लोग होते हैं उनके प्राइवेट जो बच्चे पढ़ते हैं उनमें क्या होता है उनको फीस के रूप में क्या था गवर्नमेंट उनको देते हैं। अब देखिए ऐसे करने से क्या होगा, धीरे धीरे क्या होगा, जो लोग हैं अपने बच्चों को क्या है सरकारी स्कूल से निकल के प्राइवेट स्कूल में कर देंगे और बाद में दिखा देंगे कि सरकारी स्कूल एकदम घाटे में चला गया।
और घाटे में चला जाएगा तो उसको क्या बंद कर देंगे। जैसे अभी उत्तर प्रदेश में देखिएगा दो सौ के स्कूल, प्राइमरी स्कूल बंद कर दो। उत्तराखंड में बहुत सारे ऐसे प्राइमरी स्कूल है जो जहाँ पे दो तीन चार पाँच दस पंद्रह बच्चे हैं, तो उनको क्या होगा, धीरे धीरे गवर्नमेंट बंद कर देंगे, लेकिन जो टीचर है उनको दिक्कत होने लगेगी। तो इसका क्या है, समाजवाद और की और पूंजीवाद में ये अंतर है। गणतंत्र आपको पता है, गणतंत्र में क्या होता है, जो हेड ऑफ the nation होता है उनको इलेक्टेड किया जाता है, नहीं जनता द्वारा उनको चुने जाते हैं। उसके बाद संपूर्ण तो बता दिया। न्याय तीन प्रकार के न्याय है आपको बता दिया था, समा, सामाजिक न्याय, राजनीतिक न्याय और आर्थिक न्याय, यानी सोशल जस्टिस, पॉलिटिकल जस्टिस और इकोनॉमिक जस्टिस होना चाहिए। देखिए हमारे यहाँ पे क्या है, हमारे यहाँ पे पॉलिटिकल जस्टिस तो मिल गया, लेकिन अभी भी क्या है, इकोनॉमिक जस्टिस और सोशल जस्टिस नहीं मिला। अभी भी देखिएगा हमारे यहाँ पे क्या है, जो आय की जो इनकम है लोगों का, उसमें बहुत ज्यादा क्या है डिफरेंसेस है। दूसरी बात है क्या, सोसाइटी में भी क्या होता है, आज भी बहुत सारे जगह पे क्या होता है, सवर्ण और जो दलित होते हैं उनमें बहुत सारे विभेदीकरण है। उत्तराखंड में आपको बताऊंगा डोला पाल की व्यवस्था हो गया और बहुत सारे ऐसे व्यवस्था है जो उत्तराखंड और बाकी देशों में चलता रहता है। तो ऐसे ये मंदिरों में प्रवेश ना करना देना, बहुत सारे ऐसे घटनाएं होती है जो नहीं होना चाहिए, क्योंकि लोग पढ़ लिखने के बाद भी अगर ये असमानता करेंगे तो उनसे मूर्ख तो कोई हो नहीं सकता है, फिर भी करते रहते हैं। उस अगला बता कि देखिए आपको बताइए भारत का संविधान सबसे बड़ा संविधान है, सबसे लंबा और सबसे बड़ा संविधान है, ये आपको बताया गया। उसके बाद कठोरता बहुत ज्यादा है। देखिए भारत के संविधान को अमेंडमेंट करने में क्या होता है, बहुत ज्यादा प्रोसेस से गुजरना पड़ता है, इसलिए भारत के संविधान कैसे कठोर है। जैसे आपको बताया कि ब्रिटेन के संविधान आलिखित संविधान आपको पता था, तो उनको अमेंडमेंट करना इजी है, लेकिन भारतीय संविधान में अगर अमेंडमेंट करना होता है तो उसके लिए क्या लंबे प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। क्या होता है, लंबे प्रोसेस से होना। हमारे यहाँ पे संघात्मक और एकात्मक व्यवस्था, देखिए हमारे पे आप बताइए संघात्मक और एकात्मक क्या होता है। देखिए जैसे क्या होता है, हमारे यहाँ एकल नागरिकता है, तो वो क्या एकात्मकता का प्रतीक है, और हमारे यहाँ पे क्या है, केंद्र और राज्य में अलग अलग सरकारें हैं, तो इसका ये संघात्मक व्यवस्था का प्रतीक है। सरकार का संसदीय व्यवस्था है। देखिए हमारे यहाँ पे जो सरकार है वो उनके संसद होते हैं और जो लोकसभा राज्यसभा होते हैं उनमें कानून बनते हैं, तो यहाँ पे व्यवस्था कैसे संसदीय व्यवस्था है, इसको ध्यान रखिएगा। हमारे यहाँ पे बहुदलीय व्यवस्था है। हमारे देखिए यहाँ पे पॉलिटिकल पार्टी क्या बहुत ज्यादा पॉलिटिकल पार्टी है, जो नेशनल नेशनल पॉलिटिकल पार्टी और रीजनल पॉलिटिकल पार्टी अलग अलग होते हैं, बहुत सारे हैं, हजारों के संख्या में पॉलिटिकल पार्टी है। कानून का शासन, तो कानून का शासन आपको पता है कि सबके लिए क्या हुआ, कोई भी काम करेंगे तो उसके लिए क्या बराबर सजा का प्रावधान है। एकीकृत और स्वतंत्र न्यायपालिका, अभी आपको बताया कि हमारे यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और क्या है जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट एक दूसरे पर क्या होता है डिपेंडेंट होते हैं, इसलिए क्या होता है यहाँ पे इंटीग्रेटेड क्या है न्यायिक व्यवस्था है। और कहाँ से लिया गया है, ये यूएसए से लिया गया है। कहाँ से लिया गया, मौलिक अधिकार। देखिए मौलिक अधिकार के बारे में विस्तार से बताऊंगा। देखिए मौलिक अधिकार क्या होता है, मूल संविधान में सात था और वर्तमान में क्या है छह है। इनमें बताया गया कि एक नागरिक को एक पॉलिटिकल अधिकार क्या क्या होना चाहिए।
पूरे भारत के लोगों को कम से कम मौलिक अधिकार सबको याद होना चाहिए, कम से कम उसको जानकारी होना चाहिए। क्योंकि अगर मौलिक अधिकार होंगे तो आप सामने वाले जो भी व्यक्ति है उनसे क्या होता है, अपने जो भी अधिकार है उसको सही से प्रस्तुत कर पाएँगे। लोग वकीलों से क्यों डरते हैं? क्योंकि वकीलों को कानून के बारे में मालूम है। अगर आपको मौलिक अधिकार, हमको मौलिक अधिकार के बारे में है तो पुलिस अगर हमको अरेस्ट भी कर लेते तो हम उनसे क्या होगा, उसके हमारे मौलिक अधिकार के बारे में उनसे पूछ सकते थे कि पुलिस क्या होता है, किसी व्यक्ति को अगर अरेस्ट कर लेता है तो 24 घंटे के अंदर क्या होता है उसको मजिस्ट्रेट के सामने ले जाना होता है। अगर नहीं ले जाता तो आप उससे जवाब सवाल कर सकते हैं। अगर आप किसी व्यक्ति को क्या है अगर अरेस्ट किया जाता तो अपने मन पसंद क्या है वकील से सलाह ले सकते हैं। अगर कोई जघन्य अपराध नहीं किया है तो किसी भी व्यक्ति को हथकड़ी नहीं लगाया जा सकता है। महिलाओं को क्या होगा, अगर कोई महिला का जघन्य अपराध नहीं किया होगा तो क्या होगा, शाम को छह बजे से लेके सुबह छह बजे तक अरेस्ट नहीं किया जा सकता है। जहाँ पे महिला पुलिस पुलिस नहीं होगी वहाँ पे क्या है महिला को अरेस्ट करके रखा नहीं जा सकता है। बहुत सारे ऐसे नियम है। घर की तलाशी होगा तो उसमें क्या होगा, महिला पुलिस उनमें साथ में होनी चाहिए। तो ये सारे व्यवस्था क्या है हमें कौन देता है, मौलिक अधिकार देता है। लेकिन उनको जानकारी नहीं होता है, फिर दिक्कत होने लगती है बहुत सारे। तो ये क्या होगा, सबको जानकारी होना चाहिए। ये कहाँ से लिया गया है, ये अमेरिका से लिया गया है और हमारे संविधान के भाग तीन में इसका मेंशन किया गया है, इसको विस्तार से हम पढ़ेंगे। उसके राज्य के नीति निदेशक था तो जिसको डीपीएसपी कहते हैं। डीपीएसपी में क्या है, सोशल जस्टिस और इकोनॉमिक जस्टिस के बारे में बताया गया कि अभी आपको बताना कि हमारे यहाँ पे सोशल और इकोनॉमी में बहुत ज्यादा क्या डिफरेंसेस है, तो उनको क्या है कैसे खत्म किया जाए। इसलिए देखिए कि क्या होता है, स्त्री और पुरुष को क्या है बराबर वेतन दिया जाता है, समान काम के लिए समान वेतन दिया जाता है। देखिए आप लोग सुने होंगे पहले के जमाने में क्या है, जो मेल होते थे उनको क्या था ज्यादा मजदूरी दी जाती थी और फीमेल को कम दी जाती थी। लेकिन क्या बताइए, सरकारी नौकरी अगर किसी को लग जाए तो बताइए किसी को अंतर होगा नहीं होगा, सबको बराबर देखा, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, एक जैसे पद पे अगर जॉब करेंगे तो दोनों को बराबर मिलेंगे। तो ये सारे अधिकार कहाँ से मिलता है, ये हमें राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत से मिलता है जो आयरलैंड से लिया गया है। बहुत सारे ऐसे हैं जो आपको बताऊँगा जो लिया गया है। मौलिक कर्तव्य आपको बता कि रशिया से लिया गया है और 42 अमेंडमेंट के माध्यम से इसको ऐड किया गया था, ये भी आपको बताया था। ध्यान दीजिएगा। भारतीय धर्मनिरपेक्ष, देखिए भारतीय धर्मनिरपेक्षता का मतलब क्या होता है, हम जितने भी धर्म है उनमें क्या है उनका समर्थन नहीं, मतलब उसमें जो विभेदीकरण उसको समानता करते हैं। देखिए हर धर्म में क्या होता है, जियोग्राफिकल का स्टेट होता है। देखिए आप बताइए उत्तराखंड या जहाँ पे क्या होता है एग्रीकल्चर ज्यादा है वहाँ के लोग अधिकतर शाकाहारी होते हैं, नॉर्मल चीज है। और जहाँ पे क्या होता है वाटर बॉडीज जहाँ पे ज्यादा होता है या जंगल जहाँ हो- ज्यादा होता है, वहाँ के लोग अधिकतर मांसाहारी होते हैं। और जहाँ पे ठंडा ज्यादा होता है वहाँ के लोग क्या था, मांसाहारी के साथ साथ अल्कोहल का भी सेवन करते हैं। भाई उनको क्या था, सरवाइव करने के लिए उनको चाहिए ही चाहिए, नहीं तो वो मर जाएँगे। इसलिए क्या है, जो भी धर्म वगैरह बनते हैं या जो भी उनको लिखने वाले होते हैं, जहाँ पे जो व्यक्ति रहे होंगे वो अपने अकॉर्डिंग बनाते हैं। लेकिन क्या क्या पूरे क्षेत्र पे उसको लागू करना बहुत मुश्किल हो जाता है। अब देखिए साउथ इंडिया में या बंगाल साइड में क्या होता है, वहाँ पे जो पुजारी होता है वो खुद क्या होता है, नॉनवेज खाते हैं फिर भी पूजा करते हैं। नॉर्थ इंडिया में क्या होता है, ये बहुत बड़ा पाप माना जाता है कि जो पुरोहित होते हैं वो क्या नॉनवेज खाए, बहुत बड़ा दिक्कत हो जाता है। लेकिन क्या है, वो उनके धर्म के नहीं, उनका क्लाइमेट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो सिर्फ नहीं खाएँगे, वो ज्यादा इजीली उपलब्ध है ना। वो चीज, जो चीज इजीली उपलब्ध होगा वही तो वो वो चीज लोग खाएँगे। जो कठिन से होगा वो कहाँ से खा पाएँगे, इसलिए ये सारे चीज को देखना बहुत जरूरी है। धर्मनिरपेक्षता की बात जो है होता है। उसके बाद सार्वभौमिक बस का देखिए हमारे यहाँ पे जो भी अठारह साल से ऊपर के जो भी व्यक्ति है वो क्या होता है, अपने गवर्नमेंट को क्या है, इलेक्ट कर सकते हैं, चुन सकते हैं। उनको रोक नहीं सकते कोई, चाहे वो किसी भी जाति धर्म से कोई ना हो, किसी धर्म को मानते हो। अगर कोई व्यक्ति अठारह साल से ऊपर है तो व्यक्ति क्या है, वोटिंग राइट उनको मिल जाएगा। पहले नहीं था। पहले आप जानते हैं आजादी से पहले क्या होता था, जिनके पास पैसा होता था, जिनके पास संपत्ति होता था, जो पढ़े लिखे होते थे वही वोट डाल सकते थे। लेकिन ऐसा अब नहीं है। अब क्या है, जो भी व्यक्ति अठारह साल से ऊपर होंगे उनको वोटिंग राइट, चाहे वो एजुकेटेड हो चाहे ना हो, उससे कोई मतलब नहीं है। एकल नागरिकता आपको बता था कि एकल नागरिकता कहाँ से लिया गया, ब्रिटेन से लिया गया है हमारे यहाँ पे। और यूएसए में कहाँ डबल सिटीजनशिप है, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद स्वतंत्र निकाय है हमारे यहाँ पे, बहुत सारे ऐसे बॉडी है जो स्वतंत्र, जैसे मान लेते कि लोक सेवा आयोग है, वो क्या है, इंडिपेंडेंट बॉडी होता है जिस पर विश्वास होता है। अगर मान ले लोक सेवा आयोग पर अब अगर आपको विश्वास नहीं होगा तो एग्जाम ही नहीं देंगे, पता है कि वो सो, सोचेंगे कि ये जो भी उनके पैसे देने वाला है तो उनको जॉब लगा देंगे। तो ये हमारे यहाँ पे बहुत सारे ऐसे गवर्नमेंट बॉडीज होता है, वो क्या इंडिपेंडेंट होता है, जिसमें पॉलिटिकल प्रेशर नहीं होता। लेकिन ऐसे नहीं होता, हर जगह होता है, ठीक है, वो कहीं कम कहीं ज्यादा हमेशा होते रहते हैं। ध्यान दीजिएगा। आप उत्तराखंड में ही देख लीजिएगा, गढ़वाल और कुमाऊं में क्या होता है, अंतर होता है कि अधिकतर जो गढ़वाली, गढ़वाल के रहने वाले तो वो अपने सोचते कि अपने इधर के लोग ज्यादा सेलेक्ट हो, इधर के लोग अलग सेलेक्ट हो, ऐसे भी चलता है। तो हर जगह नहीं चलता है लेकिन चल जाता है। क्षेत्रवाद भी क्या है, होता है। हमारे यहाँ पे त्रिस्तरीय सरकार है, यानी थ्री लेयर पे क्या है, गवर्नमेंट है। एक है क्या सेंट्रल स्तर पर, एक है आपके राज्य स्तर पर, और एक क्या है हमारे पंचायत स्तर पर। तो गवर्नमेंट यहाँ पे कैसा है, थ्री लेयर है। कौन कौन सा है, देखिए एक है आपका केंद्र में, एक है हमारा राज्य में, और एक है हमारा पंचायत में।
तो कैसा है, तीन जगह, इन तीनों राज्यों, इन तीनों की सरकारों को आपको पढ़ना है, इनको गवर्नमेंट कहा जाता है, ध्यान दीजिएगा। तो ये भी क्या है हमारे यहाँ पे गवर्नमेंट क्या है, थ्री टीयर में यहाँ पे वर्क करता है। कैसे टीयर में, थ्री टीयर में इसको वर्क करते हैं, इसको भी हमें देखना है। यहाँ पे सहकारी समितियाँ हैं, बहुत सारे हमारे यहाँ पे सहकारी समितियाँ हैं, जो जैसे देखिएगा सेल्फ हेल्प ग्रुप वगैरह जो है, बहुत से महिलाओं को गाँव में काम करवाते हैं उनसे ग्रुप बना के, जिससे उनमें स्वरोजगार की वो सारे प्रोसेस उसमें आ जाए। तो ये हो गया हमारे प्रस्तावना में। देखिए प्रस्तावना को पढ़ना बहुत जरूरी है। देखिए इसमें क्वेश्चन तो कम बनते हैं, लेकिन क्या होता है इसमें जो प्रियम्बल है उनमें से एक क्वेश्चन हमेशा बनते हैं। लेकिन संविधान की ये विशेषता है सर, हर व्यक्ति को आनी चाहिए। अगर मान लेते हैं कि आप एक अच्छे टीचर बनना चाहते हैं, तो ये टीचर बनना और अच्छे टीचर बनने में बहुत अंतर है। अच्छे टीचर बनते हैं तो ये सारे चीज क्या होगा, कम से कम हमारे संविधान की विशेषता ये मतलब याद होनी चाहिए, जिससे क्या होगा कि सही डायरेक्शन क्या होगा बच्चों को दिया जा सके। केवल पैसे कमाने के चक्कर में अगर टीचर बनना है तो वो बेकार है, कि जिससे दूसरे को घाटा ना हो, कि जो भी काम कीजिए उससे क्या होगा सामने वालों को नुकसान नहीं होना चाहिए। तो देखिए आपातकालीन व्यवस्था भी आपको बताया था, तो तीन प्रकार के हैं, एक है राष्ट्रीय आपातकालीन, एक है राष्ट्रपति शासन और एक है वित्तीय। जो आपको पता है कि उत्तराखंड में जो राष्ट्रपति शासन है एक बार लगा था, इसके समय में हरीश रावत सिंह सरकार के समय में लगा था, 2014 में लगा था। तो ये हो गया हमारे संविधान की विशेषता। आप बताइए, आप लोगों का कोई क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ सकते हैं।